Hello friends, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज हम कवर करने वाले हैं आपका NET JRF 2023 के लिए पेपर वन। पेपर वन में आपकी 10 यूनिट होती है और जिसमें यूनिट वन आपकी Teaching Aptitude से रिलेटेड है। तो हम आज की क्लास में आपका Teaching Aptitude ही कवर करने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो यहाँ पर हम पूरा पेपर वन आपका कवर करेंगे, 10 की 10 यूनिट यहाँ पर आपकी कवर की जाएंगी। और पेपर टू अगर आपका पॉलिटिकल Science है तो आप इस चैनल पर रिलाई कर सकते हैं, क्योंकि पेपर टू पॉलिटिकल Science वालों का हम यहाँ पर कवर कराने वाले हैं 10 की 10 यूनिट, ठीक है। हो सकता है पेपर टू आपका Economics, Geography या फिर कोई और सब्जेक्ट हो, लेकिन पेपर वन सभी स्टूडेंट्स के लिए एक समान होता है, इसीलिए ये क्लास सबके लिए सबके लिए है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, हो सकता है आप NET JRF 2023 की तैयारी कर रहे हों और टीचिंग में अपना करियर बनाना चाहते हैं, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि आप टीजीटी, पीजीटी, सेट या फिर बीएड जैसे एग्जामों की तैयारी कर रहे हों। तो मैं आपको बता दूं, पेपर वन सभी बच्चों के लिए एक समान होता है और Teaching Aptitude, research aptitude, ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं हर जगह आपके काम आने वाले हैं, इसीलिए ये क्लास सबके लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है आपका Methods of Teaching. Methods of Teaching का मतलब होता है पढ़ाने का तरीका। तो पढ़ाने के यहाँ पर Methods of Teaching में आपके दो तरीके आते हैं। पहला तरीका है आपका टीचर सेंटर्ड मेथड, ठीक है, और दूसरा तरीका होता है आपका लर्नर सेंटर्ड मेथड, ठीक है, लर्नर सेंटर्ड मेथड। तो समझते हैं फिर दोनों को आखिर ये आ, क्या होता है और यहाँ पर क्वेश्चन आपसे कैसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो पहले समझते हैं टीचर सेंटर्ड मेथड क्या होता है। देखिए, teacher centre teacher centred method में क्या होता है, यहाँ पर पूरा फोकस टीचर पर होता है, ठीक है। यहाँ टीचर होता है और ये कुछ स्टूडेंट्स होते हैं, तो पूरा फोकस कहाँ होता है, टीचर सेंटर सेंटर्ड मेथड में पूरा फोकस टीचर पर होता है, ठीक है। टीचर ही सब कुछ करता है और जो स्टूडेंट्स होते हैं वो बिल्कुल पैसिव होकर, निष्क्रिय होकर बस टीचर की बात सुनते रहते हैं। यानी कि आप कह सकते हैं कि टीचर सेंटर्ड मेथड में टीचर का ही दिमाग ज़्यादा चलता है, बच्चों का दिमाग उतना नहीं चल पाता, ठीक है। और जो टीचर सेंटर्ड मेथड होगा, यहाँ पर स्टूडेंट्स जो होते हैं वो अकेला काम करते हैं। आपने देखा होगा आपकी क्लासेस में अगर अगर बच्चे एक दूसरे से बातें करते हैं तो टीचर क्या करता है, इंडिया के अंदर बच्चों को आपस में बात करने से मना कर देता है, रोक देता है, ठीक है, और उन्हें अकेला काम करने के लिए ही प्रोत्साहित करता है। उनको अलग अलग बैठा दिया जाता है अगर बच्चे आपस में बात करते हैं इंडिया के अंदर। तो यहाँ इंडिया में ज़्यादा प्रेफर किया जाता है इंडिया के एजुकेशन सिस्टम में कि स्टूडेंट्स जो हैं वो अकेले काम करें, एक दूसरे से बात ना करें। तो कोलैबोरेशन, कोलैबोरेशन का मतलब होता है एक दूसरे के साथ मिलकर काम करना। तो कोलैबोरेशन को इंडिया के अंदर, इंडिया की एजुकेशन सिस्टम में डिस्करेज किया जाता है, हतोत्साहित किया जाता है, ठीक है।
तो ऐसा जहाँ पर होता है उसे टीचर सेंटर्ड मेथड बोलते हैं और इंडिया की एजुकेशन सिस्टम में आज भी टीचर सेंटर्ड मेथड को ही फॉलो किया जा रहा है। यहाँ पर टीचर सेंटर्ड मेथड में क्या होता है, स्टूडेंट्स को खुद को एक्सप्रेस करने का मौका नहीं दिया जाता है, उन्हें क्वेश्चंस पूछने के लिए मना किया जाता है। ठीक है, तो ये था आपका टीचर सेंटर्ड मेथड। तो आपसे क्वेश्चन यहाँ से ये पूछा जाता है, आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिए जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा कि इनमें से टीचर सेंटर्ड मेथड कौन सा है और लर्नर सेंटर्ड मेथड कौन सा है। तो टीचर सेंटर्ड मेथड के हम एग्जाम्पल्स को देखते हैं ताकि आप अपने एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएँ। ठीक है, तो देखिए ये टीचर सेंटर्ड मेथड के एग्जाम्पल है। आपका लेक्चर मेथड, लेक्चर मेथड आपका टीचर सेंटर्ड मेथड का ही एग्जाम्पल है, या फिर कोई प्रेजेंटेशन अगर है, ठीक है, या टीम टीचिंग है, तो आपको इन तीनों एग्जाम्पल्स में कहीं भी अगर कुछ पूछा जाता है कि ये कौन सा मेथड है, तो आप याद रखेंगे फ्रेंड्स कि ये टीचर सेंटर्ड मेथड के अंदर आता है। ठीक है, I hope कि आप यहाँ पर समझ गए होंगे। यहाँ पर टीचर ही मेन रोल प्ले करता है। बच्चे क्या करते हैं, वो बिल्कुल चुपचाप बैठकर टीचर की बात सुनते हैं, वो जैसा कहता है वैसा ही करते हैं, और यहाँ पर स्टूडेंट्स अकेले काम करते हैं। ठीक है, चलिए दूसरा पढ़ते हैं। दूसरा मेथड होता है आपका लर्नर सेंटर्ड मेथड। तो आज की एजुकेशन सिस्टम में ज़रूरत है लर्नर सेंटर्ड मेथड को बढ़ावा देने की, इसको प्रोत्साहित करने की ज़रूरत है। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि लर्नर सेंटर्ड मेथड जो है आपका ये वेस्टर्न कल्चर में फॉलो किया जाता है, लाइक अमेरिका, कनाडा जैसी कंट्री में लर्नर सेंटर्ड मेथड को फॉलो किया जाता है। तो लर्नर सेंटर्ड मेथड क्या होता है, यहाँ पर जो टीचर और स्टूडेंट्स होते हैं, टीचर का रोल यहाँ पर कम होता है, सिर्फ एक गाइडेंस का होता है। ठीक है, बच्चों को क्या किया जाता है यहाँ पर, बच्चों को आपस में मिलजुल कर काम करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। इसीलिए जो वेस्टर्न कंट्री है आपकी लाइक अमेरिका, वहाँ पर आप देखेंगे कि बच्चों को एक टेबल होती है, उसके चारों तरफ बच्चे बैठे होते हैं और वो आपस में बात कर कर एक दूसरे को कम्युनिकेट कर कर किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे होते हैं। तो जिससे उनकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होती है, उनके माइंड का डेवलपमेंट होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ये लर्नर सेंटर्ड मेथड है। यहाँ पर बच्चों को फोकस किया जाता है, बच्चे को दिमाग, बच्चे के दिमाग को चलाने पर ज़्यादा बल दिया जाता है लर्नर सेंटर्ड मेथड में। ठीक है, आप देख सकते हैं कि लर्नर सेंटर्ड मेथड में क्या होता है, shift the focus of activity from the teacher to the learner. यहाँ पर फोकस शिफ्ट हो चुका है टीचर से लर्नर की तरफ। ठीक है, तो जो स्टूडेंट्स होते हैं, लर्नर होते हैं, उनको प्रॉब्लम सॉल्व करनी सिखाई जाती है, उनके माइंड का डेवलपमेंट किया जाता है। और यहाँ पर जो बच्चे होते हैं वो कोलैबोरेशन, आपस में मिलजुल कर काम करते हैं किसी प्रोजेक्ट पर। ठीक है, और किसी प्रॉब्लम का आपस में मिलजुल कर सॉल्यूशन फाइंड करने की कोशिश करते हैं। तो लर्नर सेंटर्ड मेथड के आपके एग्जाम्पल हो सकते हैं। देखिए एक्टिव लर्निंग, एक्टिव लर्निंग तो आप बता सकते हैं कि लर्नर सेंटर्ड मेथड में कैसी लर्निंग होती है, ये आपकी एक एक्टिव लर्निंग होती है क्योंकि स्टूडेंट का दिमाग यहाँ पर चल रहा है।
ठीक है, तो एक्टिव लर्निंग किसका एग्जाम्पल है आपका? लर्नर सेंटर्ड मेथड का एग्जाम्पल है। फिर दूसरा है कोऑपरेटिव लर्निंग। कोऑपरेटिव लर्निंग भी यही है कि एक दूसरे के साथ मिलजुल कर काम करना, किसी प्रोजेक्ट पर काम करना, तो ये भी आपकी learner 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 centred method में आती है। फिर ये एग्जाम्पल आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको याद रखेंगे, inductive teaching and learning. Inductive teaching and learning का मतलब ये होता है, यहाँ पर स्टूडेंट के सामने पहले कोई प्रॉब्लम होती है, फिर स्टूडेंट उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड आउट करता है अपने माइंड को चलाकर, ठीक है, तो रिसर्च करता है। तो इंडक्टिव टीचिंग आपकी यही होती है। और ये किसका एग्जाम्पल है आपका? ये लर्नर सेंटर्ड मेथड का एग्जाम्पल है। तो अगर आपको कहीं भी पूछा जाए कि एक्टिव लर्निंग, कोऑपरेटिव लर्निंग या फिर इंडक्टिव टीचिंग एंड लर्निंग ये किसका एग्जाम्पल है, तो आपका ये लर्नर सेंटर्ड मेथड का एग्जाम्पल है, इसको आप याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आज का टॉपिक आपका यहीं पर कंप्लीट होता है। मिलते हैं ऐसे ही किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ में। तो हम यहाँ पर आपकी पेपर वन पूरा कंप्लीट करने वाले हैं। Thank you so much friends for watching class. And अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करके जाना, कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको आज की क्लास कैसी लगी, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आप तक हमारी हर इंपॉर्टेंट क्लास आसानी से पहुँच सके। तो thank you so much friends, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।